Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज है 13 मई 2024 और 13 मई 2024 से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है, आप सभी लोग सुबह 7 बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए। इससे आपकी तैयारी Current Affairs में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले सभी एग्जाम में आप लोग Current Affairs में बहुत अच्छा सा रिस्पॉन्स दे पाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, ग्लोबल इलेक्ट्रिसिटी रिव्यू रिपोर्ट के अनुसार 2023 में सौर ऊर्जा उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान था? According to the Global Electricity Review report, what was the rank of India in the world in solar power production in 2023? First option है फर्स्ट, सेकेंड ऑप्शन है सेकेंड, थर्ड ऑप्शन है थर्ड या फोर्थ ऑप्शन है फोर्थ। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, ग्लोबल इलेक्ट्रिसिटी रिव्यू रिपोर्ट के अनुसार 2023 में सौर ऊर्जा उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान था? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी, थर्ड स्थान था। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। स्थापित सौर ऊर्जा क्षमता में तेजी से वृद्धि के कारण भारत 2023 में तीसरा सबसे बड़ा सौर ऊर्जा जनरेटर बन गया। यूनाइटेड किंगडम स्थित वैश्विक थिंक टैंक एम्बर द्वारा प्रकाशित पांचवी ग्लोबल इलेक्ट्रिसिटी रिव्यू रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत जो 2015 में नौवें स्थान पर था, 2023 में जापान को पछाड़कर तीसरे स्थान पर पहुंच गया। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस कंपनी ने 650 से अधिक मौसम स्टेशनों के साथ भारत का पहला भीड़ समर्थित मौसम नेटवर्क लॉन्च किया है, जो वास्तविक समय के स्थानीय मौसम डेटा के लिए भारत में सबसे बड़ा निजी सेटअप है? Which company has launched India's first crowd-supported weather network with over 650 weather stations, the largest private setup in India for real-time local weather data? First option है डोमिनोज, सेकेंड ऑप्शन है अमूल, थर्ड ऑप्शन है फूड पांडा या फोर्थ ऑप्शन है जोमैटो।
जल्दी से बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी जोमेटो। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। जोमेटो के सीईओ दीपिंदर गोयल ने 650 से अधिक मौसम स्टेशनों के साथ भारत का पहला भीड़ समर्थित मौसम नेटवर्क लॉन्च किया है, जो वास्तविक समय के स्थानीय मौसम डेटा के लिए भारत में सबसे बड़ा निजी सेटअप है। जोमेटो द्वारा विकसित ये मौसम स्टेशन तापमान, आर्द्रता, हवा की गति, वर्षा जैसे प्रमुख मौसम मापदंडों पर स्थानीयकृत वास्तविक समय की जानकारी प्रदान करती हैं, जिसे H T T P weather reunion dot com पर देखा जा सकता है। शुरुआत में 45 प्रमुख शहरों में उपलब्ध विस्तार की योजना पर काम चल रहा है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, मई 2024 में डीआरडीओ के इलेक्ट्रॉनिक्स और संचार प्रणाली क्लस्टर से स्वीकृत 9 परियोजनाएं किस आईआईटी को सौंपी गई? 9 projects sanctions from the electronics and communication systems cluster of DRDO were handed over to which IIT in May 2024? First option है आईआईटी गुवाहाटी, सेकेंड ऑप्शन है आईआईटी दिल्ली, थर्ड ऑप्शन है आईआईटी मद्रास, फोर्थ ऑप्शन है आईआईटी भुवनेश्वर। बताइएगा दोस्तों, मई 2024 में डीआरडीओ के इलेक्ट्रॉनिक्स और संचार प्रणाली क्लस्टर से स्वीकृत 9 परियोजनाएं किस आईआईटी को सौंपी गईं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D IIT Bhubaneswar. चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन के इलेक्ट्रॉनिक्स और संचार प्रणाली क्लस्टर से स्वीकृत 9 परियोजनाएं आईआईटी भुवनेश्वर को सौंपी गईं। 18 करोड़ रुपए की फंडिंग के साथ 7 और परियोजनाएं ईसीएस से स्वीकृत होने की प्रक्रिया में हैं। आईआईटी भुवनेश्वर इन स्वीकृत परियोजनाओं पर काम करेगा जो इलेक्ट्रॉनिक्स युद्ध, एआई संचालित निगरानी, पावर सिस्टम और रडार सिस्टम में फायदेमंद होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, मई 2024 में भारतीय तटरक्षक बल ने जहाजों के निर्माण के लिए स्वदेशी समुद्री ग्रेड एल्यूमीनियम के निर्माण और आपूर्ति के लिए किस कंपनी के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? In May 2024, Indian Coast Guard signed an MOU with which company for manufacturing and supply of indigenous marine grade aluminium for constructions of ships? First option है Reliance Industries Limited, second option है Larsen and Toubro L and T, third option है हिंडाल्को इंडस्ट्रीज, फोर्थ ऑप्शन है टाटा एडवांस सिस्टम। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number C Hindalco Industries. चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। भारतीय तटरक्षक बल ने जहाजों के निर्माण के लिए स्वदेशी समुद्री ग्रेड एल्यूमीनियम के निर्माण और आपूर्ति के लिए हिंडाल्को इंडस्ट्रीज के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। भारतीय तटरक्षक बेड़ा वर्तमान में उथले पानी में संचालन की क्षमता वाले एल्यूमीनियम पतवार वाले सड़सठ जहाजों का संचालन कर रहा है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, मई 2024 में कुश्ती की विश्व शासी निकाय ने डोप परीक्षण से इनकार करने पर एनएडीए के अंतरिम निलंबन के फैसले के बाद किसे इस साल के अंत तक निलंबित कर दिया है? In May 2024 wrestling's world governing body has suspended whom till the end of this year following NADA's decision to hand him a provisional suspension for refusing to undergo a dope test. First option है बजरंग पुनिया, सेकेंड ऑप्शन है साक्षी मलिक, थर्ड ऑप्शन है रवि कुमार दहिया, फोर्थ ऑप्शन है मीराबाई चानू। बताइएगा फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number A Bajrang Punia. चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं।
कुश्ती की विश्व नियामक संस्था ने डोप टेस्ट से इनकार करने पर नाडा द्वारा अंतिम निलंबन सौंपने के फैसले के बाद बजरंग पुनिया को इस साल के अंत तक निलंबित कर दिया है। हालाँकि एनएडीए के आदेश से अच्छी तरह वाकिफ होने के बावजूद भारतीय खेल प्राधिकरण ने विदेश में उनके प्रशिक्षण के लिए करीब 9 लाख रुपए मंजूर किए हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, लार्सन एंड टुब्रो के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the president of Larsen and Toubro? First option है अंशिका सिंह, सेकेंड ऑप्शन है दिनेश दासा, थर्ड ऑप्शन है आर शंकर रमन, फोर्थ ऑप्शन है मनोज सोनी। बताइएगा दोस्तों, लार्सन एंड टुब्रो के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number C, R Shankar Raman ji को। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। लार्सन एंड टुब्रो को इंजीनियरिंग और निर्माण समूह के अध्यक्ष के रूप में आर शंकर रमन को पदोन्नत किया गया था। पदोन्नति के बाद रमन कंपनी के पूर्णकालिक निर्देशक और सीएफओ के पद पर भी बने रहेंगे। नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे में रमन एक पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक company L and T finance limited की स्थापना के लिए एल एंड टी ग्रुप में शामिल हुए। बाद में उन्होंने एल एंड टी में सीएफओ की भूमिका निभाई और अक्टूबर 2011 में बोर्ड में नियुक्त हुए। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है friends, H D F C life के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the chairman of H D F C life? First option है केकी मिस्त्री, सेकेंड ऑप्शन है अश्विनी कुमार, थर्ड ऑप्शन है दीपक मोहंती, फोर्थ ऑप्शन है तबलेश पांडे। बताइएगा friends, H D F C life के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number A, K K Mistry ji को। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण ने H D F C life के अध्यक्ष के रूप में केकी मिस्त्री की नियुक्ति को मंजूरी दे दी है। पिछले महीने दीपक एस पारेख के कंपनी के अध्यक्ष और गैर कार्यकारी निर्देशक के पद से हटने के फैसले के बाद कंपनी ने मिस्त्री को बोर्ड का अध्यक्ष नियुक्त किया था। मिस्त्री जो एचडीएफसी लिमिटेड के उपाध्यक्ष और सीईओ थे, को HDFC लिमिटेड के HDFC बैंक के साथ विलय के बाद HDFC बैंक लिमिटेड के बोर्ड में एक गैर कार्यकारी निर्देशक के रूप में नामित किया गया था। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, उत्कृष्ट सामाजिक कार्य के लिए प्रतिष्ठित global pride of Sindhi award 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? Who has been bestowed with the prestigious Global Pride of Sindhi Award 2024 for outstanding social work? First option है दीपक सेनॉय, सेकेंड ऑप्शन है नीली बेंदापुड़ी, थर्ड ऑप्शन है पवन सिंधी, फोर्थ ऑप्शन है शांति लकड़ा। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number C Pawan Sindhi ji को। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। सामाजिक कार्यकर्ता पवन सिंधी को उत्कृष्ट सामाजिक कार्य के लिए प्रतिष्ठित global pride of Sindhi award 2024 से सम्मानित किया गया। पुरस्कार रात्रि में समान विचारधारा वाले व्यक्तियों का जमावड़ा हुआ जो मानवता, शांति और समृद्धि के मूल्यों को बढ़ावा देने के लिए एक साथ आए। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है friends, I N M A awards 2024 में किस प्लेटफॉर्म ने बेस्ट प्रोडक्ट इटरेशन श्रेणी में गोल्ड हासिल किया है? Which platform has secured gold in the best product iteration category at the INMA award 2024? First option है नेटफ्लिक्स, सेकेंड ऑप्शन है अमेजॉन प्राइम, थर्ड ऑप्शन है डिज्नी, फोर्थ ऑप्शन है OTT प्ले। जल्दी से बताइएगा दोस्तों I N M A award 2024 में किस प्लेटफॉर्म ने बेस्ट प्रोडक्ट इटरेशन श्रेणी में गोल्ड हासिल किया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D OTT Play में। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। OTT प्ले ने I N M A 2024 में सर्वश्रेष्ठ उत्पाद पुनरावृत्ति के लिए स्वर्ण और एक कार्यक्रम के सर्वश्रेष्ठ उपयोग में रजत पदक जीता है। OTT प्ले ने सर्वश्रेष्ठ उत्पाद पुनरावृत्ति श्रेणी में स्वर्ण और समाचार ब्रांड बनाने के लिए किसी कार्यक्रम के सर्वोत्तम उपयोग की श्रेणी में रजत पदक जीता है। मल्टीपल सब्सक्रिप्शन की चुनौती को संबोधित करते हुए एक OTT एग्रीगेटर के रूप में प्लेटफॉर्म के परिवर्तन को इसके नवाचार के लिए मनाया गया। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, वियतनाम में एशियाई ओपन पिकल बॉल चैंपियनशिप में भारत ने कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? India clinched how many gold medals at the Asian Open pickle ball championship in Vietnam? First option है टू, सेकेंड ऑप्शन है थ्री, थर्ड ऑप्शन है फोर, फोर ऑप्शन है फिफ्थ। बताइएगा दोस्तों, वियतनाम में एशियाई ओपन पिकल बॉल चैंपियनशिप में भारत ने कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, तीन स्वर्ण पदक जीते हैं। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। भारत ने वियतनाम में Asian open pickle ball championship में तीन स्वर्ण पदक और दो कांस्य पदक जीते। सचिन पाहवा और प्रियंका छाबड़ा ने मिश्रित युगल इंटरमीडिएट 35 प्लस वर्ग के फाइनल में रूबेन हेलबर्ग और चितलदा हेमासी को 11-9, 5-11, 11-9 से हराकर भारत में पहला स्वर्ण पदक दिलाया, जबकि महिला युगल ओपन वर्ग में ईशा लखानी और पेई चुआन कागो की जोड़ी ने डांग किग नगन और टायक के, के खिलाफ 15-7, 15-3 से जीत के साथ स्वर्ण पदक जीता। ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। एग्जाम के नज़रिए से दोस्तों क्लास बहुत हेल्पफुल रही होगी। अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगी हो और सारे पॉइंटों को आप लोगों ने अच्छे से सीखा हो तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।